माननिया अध्याक्ष जी मानने सदर्शगन मुझे आपको सुचित करना है कि आज सदन में विशिद दिर्गा में सुरिनाम गनराज की नेश्टल एसेमली के चेर्मेन मामईम स्री मरिनूस बे और उनके साथ आए सुरिनाम के सदिये सिष्ट मंडल के सदश्य विराजमान है मैं अपनी ओर से ता सदन की ओर से सभी मानने सदश्यों की ओर से भारत की यात्रा पर आए हमारे सम्वानित अतिती स्री मरिनूस बे और वहां के संसदिये सिष्ट मंडल के सदश्यों का सागत आए अभिनंदन करता हूँ संसदिये सिष्ट मंडल के सदश्यों का भारत आगमन रहिवार चार फरवरी दोजाज चोईस को वाता सिष्ट मंडल के सदश्यों दिल्ली क्यातित अयोध्या एंव आगरा की यात्रा भी करेंगे उनका गुरुवार दिनाग आठ फरवरी दोजाज चोईस को भारत से प्रस्तान होगा हम अपने देश में उनके शुकत और सफल प्रवास की कामना करते हैं उनके माद्यम से हम सुरुई नाम की संसत वहां की सरकार वहां की मित्रुवत जनता को अपनी बधाई और शुकामनाएं प्रेशित करते हैं माननी सदश्यगन मुझे सभा को नामी बिया गनराज के राष्टपती महमईम डाक्टर हागे जी गाइन गोब के दुकत निकद्न के बारे में सुचित करना है स्री हागे जी गाइन गोब नामी बिया के सुद्टा सेनानी राजनेता और वहां की सविधान सभा के अध्यक्ष थे ततावे सतंत नामी बिया के पहले प्रदानमंती और देश के तीसे राष्टपती थे उन्होंने अपना पूरा जीवन अपने देश वासियों के कल्यान अपने देश के विकास के लिए समर्पित कर दिया राष्टपती गाइन गोप के भारत के से भी भहुत मित्वत समन्थ थे वर्ष गुन्नी सुपिच्चाण में तदा वर्ष 2015 में उन्होंने भारत की यात्रा भी की थी सितंबर 2022 में नामीबिया के आठ चीतों को भारत में इस्तांतिन्त करने के प्रोजेक्ट में भी राष्टपती डाट्टर गाइन गोप की भूमी का अत्यंत सरानिये रही उनका दिहान चार फरवरी दोजाज चोईस को नामीबिया की राजधानी विंड होक में 82 वर्ष में हुआ ये सभा नामीबिया के राष्पती डाट्र हांगे गाइन गोप के निधन पर घरा शोक वेक्त करती है दिवंगत नेता के परिवार के प्रती भी घरी सवेदना वेक्त करती है तता नामीबिया की सरकार वहां के नागरिकों के प्रती भी अपनी एक जुटता वेक्त करती है अब सभा दिवंगत नेता के सम्मान में उद्देर मोन रहेगी प्रशन काल क्यूशन नम्मर ट्वंटीवन सी बजेंद सिंग जी सर प्रशन संख्या एक्केस माननी मंत्री मोदे माननी सदश्य सर मैं मंत्री जी का बाद जिताता हूं कि उन्होंने बड़े विस्तार से मेरे प्रशन का उत्तर दिया है उसमें वो लेख किया गया कि सर्शिक्षा अभियान राश्य मादिमिक शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन का समावेश कर समग्र शिक्षा अभियान की रशना की गई मैं मंत्री जी से आपके मादिम से जानना चाहूंगा कि समग्र शिक्षाबियान की इंप्लिमेंटेशन के बाद से क्या लड़कियों की इंड्रोल्मेंट में कोई बढ़ोतरी देखी गई है खास तोर पे उन इलाकों में जहां फीमेल लिटरसी का अभाव है इसे बेटर करने के भी क्या प्रयास किये जा रहे हैं क्रपया इसका भी उलेग करें दन्यवाद जिर्ट नित्रितु में चोटीस वर्सों के बाद रास्ट्री सिक्षानिती आई और रास्ट्री सिक्षानिती दो हजार बीस के माध्यम से शिक्षा को समगरता एवं समावेशी रूप में कैसे रखा जाए इस पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके ताथ कई सुधारों का प्रावधान भी है और इसके करियानवन में कई गतिवीदियां भी सामील है और जिस तरह से माननिय सदेश्य ने ये पूछा है लड़कियों के इन्रॉल्मेंट के बारे में तो मुझे बताते हुए भी खुशी हो रही है कि समगर शिक्षा अभियान के बाद से 2014-2015 से 2022-2022 तक का अगर हम देखें तो बहुत ही ज़्यादा लड़कियों के इन्रॉल्मेंट में भी बिर्दी हुई है और बच्चियां स्कूल में आए वो बेहतर शिक्षा ले इसके लिए कई ऐसे पहल हमारे माधियम से शिक्षा विवाग के माधियम से किये गये हैं और उसमें लगबग हम देखें तो नौ वर्सों में अभी तक एक लाख बीस अजार से अधिक चात्राओं के लिए सावचालय का निर्मान किया गया है अलग-अलग तरह से जैसे के जो कस्तुर्वा गांधी आवाशिय विद्याले है उसके माधियम 14-15 से लेकर 22-23 तक अभी तक लगबग 336 कस्तुर्वा गांधी वाली का विद्याले को आठवी से दस्वी ग्रेड में अभी ग्रेड किया गया है और 15-30 कस्तुर्वा गांधी आवाशिय विद्याले को आठवी से बार्वी तक अभी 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 प्री टेक्सटबूक दी जाती है आथवी तक के चहत्रावों को उसके साथ ही साथ उनिवॉस दिया जाता है इसके साथ दिंवांग बचों को बार्वी तक का उसे स्ट पेंदिया जाता है बचियों को सेल्फ डिफेंस की टेंनिंग भी दी जाती है बचि 카ो NMMS scholarship भी दी जाती है तो इस तरह से समगर सिक्षा के माध्धियम से आदेनिये प्रधान मंत्री जी के नेत्री तुम्हें बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ अभियान के तहट बहुत सारे initiative लिये गया है और बहुत ही enrollment भी बच्चियों का बढ़ रहा है मानिश सदस्ट सब्लिमेंटरी जी सर सर मंत्री जी ने अपने जवाब में वो लेख किया कि प्रधान मंत्री स्कूल फॉर राइसिंग इंडिया पी-म श्री को दो अजार बाईस से शुरू किया गया है जिसमें देश के करीब चौदा अजार 500 स्कूल चिनित किये गए है जिनके स्तर में बेतरी की जाएगी और इसमें ये भी उलेख किया गया कि उसमें से 114 पी-म श्री स्कूल जो है वो हर्याना से भी चिनित किये गए है उत्तर में ये बताया गया कि जो मेजर इंटर्वेंशन्स विए पीम श्री के माद्यम से उसके दस बिंदू दिये गए हैं. मैं सिरफ आखरी बिंदू को पढ़ना चाहूंगा. इसमें लिखा है कि vocational interventions and enhancing internship and entrepreneurship opportunities especially with local industry, mapping of skills with developmental projects with nearby industry and develop courses and curriculum accordingly. मैं इस अंदर में आपके माद्यम से मंत्रीज इसे जानना चाहूंगा कि जिन vocational interventions का और skill को develop करने का प्रयास होगा और जो course और curriculum को भी उस प्रकार से विक्सित किया जाएगा उसके लिए क्या नए शिक्षकों की बर्ती इसमें की जाएगी या जो मौझूदा शिक्षक हमारी विवस्था में हैं उनी को बेतर ट्रेनिंग करके ये सुनिश्चित किया जाएगा कि ये जो धे है PM श्री का इसकी हम प्राप्ती कर सके नन्यवाद माननिय अध्यक्ष मोदे पीम स्री विद्याले के बारे में जो मानने सदेश ने कहा है बिल्कुल ये आदरनिय प्रधानमंत्री जी की सोच है कि हमारे ऐसे विद्याले हो जो की वो अग्रणी भूमिका में कामाए और वो निभाए और उसी के तहत पीमसरी विद्याले की सुरुवात की गई और पीमसरी के कुछ पीमसरी विद्याले चैनित होने के 14,500 पीमसरी विद्याले चैनित होना है तो जिसमें 6,000 से ज़्यादा भी चैनित हो चुके हैं और उसके कुछ मांदंड है उसके अनुसार ये चैनित होते हैं, चैलेंज मेथट के तह चैनित होते हैं, तो प्रदेसों के दुआरा जो विद्याले चलाए जा रहे हैं, या फिर हमारे किंद्रिय विद्याले हैं, नवदे विद्याले हैं, वैसे विद्याले उस रेणी में जो चैलेंज मेथट को पार क प्रकंड पर उत्पास के विधियालय को भी बेहतर ढंग से वो गाइड कर सकें. तो इसके लिए कई इनिसेटीव लिए जा रहे हैं और इसके साथ हम उसमें ग्रांट भी दे रहे हैं, उसको हम help भी कर रहे हैं तो हमें लगता है कि हर्याना में भी ऐसे विद्याले चैनीत किये गए हैं और ऐसे भी सिक्षा सम्वर्ती सुची में हैं लेकिन यह हमारी प्रात्मिक्ता है कि सिक्षा को हम बहतर करें और अधनिय प्रधानमंत्री जी इस और नए-नए इनिसेटिव ले रहे हैं और रास्टे शिक्षा नीती के साथ साथ समगर शिक्षा और प्यम सिरी के माधियम से यह हमारा प्रयास है कि हम अच्छे विद्याले और अच्छी एजूकेशन हम अच्छी सिक्षा बच्चों को दे इसके तहत यह काम किये जा रहे हैं और शिक्षकों को भी हम अलग अलग स्तर पर जैसे शिक्षकों के लिए उन्होंने कहा है तो निष्ठा एक उनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से हम सिक्षकों को उसके आवेशक्ता के अनुसार समय समय पर उन्हें ट्रेणिंग कराते हैं इसके साथी साथ डाइट्स है जो डाइट्स को जी और इसके साथ ही साथ आईट्यप है जो आईट्यप चार साल का इंटीग्रेटेड़ कोर्स भी है जो लागू हो चुका है और उसमें सिक्षक किसी एक विशाई में ही विशिस्रता हासिल करेंगे इस आईट्यप के माध्यम से तो अलग-अलग माध्यम से यह हमारी सोच है यह हमारा प्रयास है कि हम अच्छी सिक्षा बच्चों को दे इस आईट्यप चार साथ जी for giving me an opportunity to speak on the ministry of education primary education is paramount importance for all the students because the education the primary level is a fundamental for the any child till their end at this stage I would like to know I would like to mention that in Thiruvannamalai there is a Kendriya Vidyalaya I appreciate the government's efforts in including English and Hindi at all levels we welcome it but at the same time the students are finding difficult because most of the teachers are Hindi speaking teachers but the students are finding difficult to understand at this primary level so at least to certain point some extent if the teachers are from the regional local region then the understanding capacity can be increased manifold from teachers to students so will the government be kind enough to think in this issue and recruit the teachers from the regional level at all regions because our honorable prime minister is very much proud of our Tamil language and wherever he goes he talks about Thirukural but unfortunately in my state especially in Thiruvannamalai we find local teachers are not from Tamil Nadu they are mostly from North India and that is why students are finding difficult to understand the subject kindly consider and will the government be kind kind enough to consider this request thank you Mr. D. Aadhyaksha Mohdara Raastriya Shikshan Niti 2020 this is put in the United States and it is always a one who says the President and the President and the President and the President and the President पॉलिशी की बात हम कहते हैं, ताकि बच्चों को समझने में, सिखने में दिकत न हो, और उसके तहत ऐसे शिख्चा की बात अगर हम करें, तो सिख्चा सम्मिदान की समवर्ती सूची में आती है, तो जिसके तहत बहुत सारे जो राज्य के विध्याले हैं, वो अपने हिसाब समय समय पर हम उसके लिए परियास करते हैं, जहां तक किंद्री विध्याले की बात है, तो निश्ची तुरुप से यह हम सब का परियास है, जो सिख्चे को वहां पर उपस्तित हैं, वो बच्चों को उनके बादा में वो सिखाए. श्री मलुक नागर जी, थैंक यू, मैं मानिय मंतरी जी से प्राफना करना चाहता हूं, मैंने सदने में कई बार मुद्दा उठाया, और हमारा विजनावर जहां से मैं MP हूं, वहां तीन लोग सभा पढ़ती हैं, उत्तर पर देश सरकार पर पहुँच जाती है, अधरिकार कब होगा, और एक दूसरा साब कहना चाहता हूं, देश की सरकार बहुत जादा बढ़ावा दे रही है, जो बाउंडरी है देश की, तो जो सीमा पे पाकिस्तान और हिंदुस्तान की बाउंडरी पे जो मुसलमान गूजर है, वहां स्कूलों की बहुत कमी है, कि क्या बड़ के लिए है, तो ऐसा कोई, जैसे कस्तुर्भा गांधी आवाशिय विद्यालाइक खुले जाते हैं, तो जहां जहां जो बैकवर्ड़ी इस से जूड़ा हुआ नहीं है, लेकिन चुकि राज्जी की विशेश जवाब दे ही राज्जी की होती है, संबड़ती सूची में आने के वज़े से, तो राज्जी सरकार इस पर विशेश रूप से हर एक सरकार अपने-पने स्तर से निसेटिव लेती है, और नए-नए तर आमा नागेशर राओ, तैंक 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 यू स्पीकर सब विद्या जो है, जो बच्चा लोग विलेज लओल में जो रहता है, वो लोगं के विद्या बहुत इंपर्टेंट है, अभी हान्रबूल मिनिस्टर ने विद्या का बारे में, जो जो ये गॉवर्मेंट जो लिया एक नवदे विद्याले देता है, अमारह तेलंगाने के लिए 33 इस्ट्रेक्स था, बहुत दफा ये हाॉस में हम लोग उटाया है, और एक एक डिस्ट्रेक्स नवदे ले देने का था, तोट अ 33 डिस्ट्रिक में सिर्फ जो ना 9 नолько वदे विद्याल दिया है बाकी कब तक दिय सकता है कि मोट दुने इस नो इस्टेट में यह ने इंटेर। कंट्री में हे स्टेट में सिर्फ जो है नो वादे विद्ध्याल डिस्टिक को एक नई दिया है अम ये ब alternтесь को क्लारिफिकेशन लेना चाहते हैं तैंक यू सब्सक्राइब नहीं है लेकिन फिर भी एक जानकारी मानिया सदे से को यह मैं देना चाहती हूं कि यह नवदे विद्याले खोलना एक सतत प्रक्रिया है और जिसके तहत कई उसके पैरामिटर्स है और उसके तहत वो किये जाते है तो निश्ची तुरुप से फिर उससे संबंधित मानिया सदे से लाएंगे प्रस्न पिर इसके बारे वें जवाब देना चुशन नंबर 22, PV मितन रेडी मानि मंती जी Sir, an answer is laid on the table of the host C. K. Ramon I do Sir, for the last four years the state of Andhra Pradesh has been suffering extensively due to financial mismanagement which is being carried out by the present state government It has not been able to pay the salaries of the employees There is close to zero expenditure being spent on infrastructure like roads There is mismanagement, diversion of funds which are being sent to the state government Sir, in this, I want to mention to the Honourable Minister that when there is a financial crisis in the state Number one is the malintention of the state government itself Number two is when the state government is not able to maintain financial discipline Sir, what I mean by this is there are FRBM limits that are already there But with the states, due to its own greed, it is borrowing much more than the limits And when the limits come into the picture, when they are close to the FRBM limits They are trying to use the state owned corporations to raise much more money, sir Which is pushing the state into much more debt But maybe it is not being shown under the FRBM limits And one such example for the state of Andhra Pradesh The present government, sir, it has promised that it is going to go Sir, I will just finish up It has promised that it is going to do liquor ban And now it is so hypocritical that the AP state beverages corporation Which is going to sell liquor And they are taking funds by issuing bonds through this corporation, sir And increasing the borrowings of the state I just want to know through the Honourable Minister When the state is not following this financial discipline What is the responsibility of the centre To ensure there is proper financial discipline in the state, sir? Sir, the Honourable Member referred to the FRBM Act, sir Which is essentially an act which, of course, in centre we do have And every state has its own FRBM So, in other words, the FRBM for Andhra Pradesh Would be something which the Assembly there Will be ceased of the matter And per their act, they should take the discussion forward in the House If anything at all, one Second, as regards the kind of nudging or suggestion Or oversight that we can have Is derived from the Article 293 of the Constitution Which periodically we keep doing I just want to inform the Honourable Member through you, sir That these are steps which we take N. K. Prem Channan Sir, thank you very much for giving this opportunity To ask a supplementary on GST So, the GST compensation is a big controversy issue now in the country Most of the states are complaining And also making a suggestion and memorandum to the Government of India To extend the GST compensation period So that the state will be financially empowered See, I would like to know from the Honourable Minister Because it has already been the term of paying compensation GST compensation has already been expired on 30th June 2022 So I would like to know from the Honourable Minister If it is continuing It is an anticipatory question I would like to know academically from the Honourable Minister If it continues That if the GST compensation payable to the states continues Even after June 2022 At the present states How many states are eligible for getting GST compensation As per the statistical data available with the Government Because so many allegations are coming Since the GST compensation is not being paid The states are in big financial trouble And the stress is because of the GST compensation is not being paid So I would like to know from the Honourable Minister regarding this And also, Madam may be remembering that the last session The same question was put regarding the IGST also The IGST integrated GST also not being paid to the state Because they have not submitted the proper records And the Honourable Minister has directed me to discuss with the state government And let them supply all the documents regarding it I hope that the state government has already mentioned All the documents have already been submitted Whether the payment has duly been given These are the two supplements Thank you very much, sir Sir, the Honourable Member has raised Quite a lot of vicious and serious questions And if you allow me, I would like to answer each one of them Sir, the GST law And the one specifically on the compensation As the Honourable Member rightly pointed out Expired as of 30th June Meaning giving compensation To fill the gap between that assumed income And shortfall has come to an end as of 30th June 2022 The council subsequently, because all of us underwent the COVID pandemic When we didn't have revenues at all We had to borrow money and keep giving the compensation That borrowed money has to be serviced and to be returned So under the GST Act Which provided for the compensation Because it is the compensation which will have to be paid back to the states For the period which was covered by that Act And that had to be borrowed And now the borrowing will have to be paid With the advice of the Attorney General of India The council took a decision To extend collecting compensation Says till such a time Just that borrowed money And the interest that has to be paid to it Are repaid So 30th June 2022 Paying of compensation per se Has come to an end The Act Allows us to extend Collecting the compensation Says Says for paying the compensation Till 26 2026 March Only on account of Repaying the principal And servicing the interest For that amount For the borrowing that was done And that borrowing was done Purely for giving the compensation During that period Ending 30 June 2022 So the compensation Says is getting collected now Beyond 2022 Only for that point And nothing else And that Technically will have to come To an end by July 26 30th March 2026 Hopefully we'll be able To pay it back Even earlier Any extension Of paying compensation Beyond the amount Which is being borrowed Is not envisaged In the Act And the GST council Has had several discussion On this It is not envisaged In the Act To extend the compensation Stress collection Beyond 30th June 2022 That extension Which I explained Which is going on Till 26 Is only as regards Borrowed money Which has to be paid back That borrowing Was purely for paying The compensation So that is the true Position One Second Compensation Says not being paid I've explained this A lot of times I'm seeking your Intelligence So that I can Explain it again 30th June 2022 Was the last date When we started Collecting When we collected Kept collecting The CES And with the CES Collected We are paying For the states Paying for the states The compensation Happens Every time The state Produces With the AG Certificate Saying this is the Compensation due to us Please pay it The moment That comes in With the AG Certificate We pay it Honorable member NKPM Chandran Comes from Kerala I would like to Give him the Factual position As of now Kerala Has AG certificate Has been received From Kerala Four years Except for 22-23 First quarter 22-23 First quarter Kerala has not Sent the AG Certificate As yet Any payment Will be processed Now that the AG certificate Has been received And that is the Principle on which Compensation CES is being given To every state Every other state Has probably given Except for Nagaland Which has not given AG certificate For any year Beginning 2017-18 Sikkim Has not given For three years West Bengal Has not given For four years And so on It varies The position varies So the moment The claim Comes along With an AG certificate We release The compensation Amount We are not Holding back Compensation Amount For any other Reason Except if AG certificate Has not reached Us The devolution Of taxes Including GST Everything Has been Prescribed By our Constitutions And it is Constitutional Mandate Which is to be Abided by you But madam Don't take it Otherwise There is a General perception Being grown Across the Nation That Non-BJP Rule states Are being Deprived From having Their Legitimate due The latest Example is Karnataka Where the Entire ministry Has been Agitating Against The Indiscriminate And Orbitery Attitude Of your Administrations They are Allerging that They are Being famished By sheer Discrimination Being played From your Ministry I would Like to Know Whether State Government Of Karnataka Has been Deprived From Obtaining Their Legitimate Due Because Few months Ago The situation Was not There That time Everything Was going Hunky-dory But after The new Installation Of government Because the Non-BJP Government Has been Assumed There Since then The trouble Has been Started What is The reason Behind this Kind of Deprivation Kamil Narwal Sir Devolution To the States This is Beyond of Course This Question But still Because It's An Important Question On Which The Leader Of The Opposition Is Asking A Question I Would Certainly Respond Devolution To the States Happens In The Direct Tax Matters As Per The Recommendation Given By The Finance Commission The GST Particularly The GST The State GST Goes 100% To the States No one Can do Anything With it It has Automatic Provision That 100% Collected By The States Will Be With Them I Repeat 100% Is With Them IGST Is Collected Because It Involves A Lot Of Interstate Payments It Is Periodically Reviewed Also By The GST Council It Is Because States Should Get The Money In Their Hand Roughly Grossly 50% Is Divided And Then Periodically It Is Readjusted To Actuals So If A State Were To Get 41 And Not 50 Adjustment Happens If A State Were To Get 52 Adjustment Happens So Every Now And Then When Money Gets Accumulated Under The IGST It Is Divided Grossly At 50 50 To All States And Gets Reconciled Over The Time According To The CGST Is Divided As Per The Advice 42 Percent Of The Finance Commission So This Is Direct Tax GST Sir Direct Taxation Is Completely Determined By The Proportions Decided And Suggested And Accepted And Implemented By The Central Government Now Of Course Some States And This Rate Fixation Is Nothing To Do With The Government Of India Rate Fixation As To How Much Should Go To A State Is Done By The Finance Commission And Does The Finance Commission Sit In One Place And Take A Call On It No It Goes All Over Meets With Every State Government Talks To Them And Only Then Submits The Report I Want To Humbly Submit Before You So That Adirji Please Understand I Don't Have The Right To Change As Per My Whimps And Fancies That I Like A State Or This State Is Against My Party Politics And Therefore No Way I Have No Role In Fact In Fact I Would Have To Follow It 100 Percent And That's What I Have Done In My Term Here And That's What Every Finance Minister Does In Their Term Finance Commission Giving Recommendation That Which I Have To Implement It Is Done Without Any Kind Of Fear Or Favor Or Anything Like That So This Apprehension That Some States Are Being Discriminated Against Is A Politically Vitiated Narrative Which I'm Sorry To Say Vested Interests Are Happy To Go About Saying It There's Just Not A Possibility That Any Finance Minister Can Intervene To Say Don't Like This State Stop The Payment No Way It Cannot Happen That Way The Systems Are Well Placed That The Recommendations Of The Finance Commission For Every Month's Devolution Will Have To Happen But Now That Adirji Himself Has Said Politically You're Doing This I Want To Say And He I I I I Want To All Right Let Me Answer Your First Question And Also Join You On Your Second Additional Point Sir Adiranjanji Saying In This First Place Only Said Six Month Till Six Month It Were All Hunky Dory Now It Is Not Can I Seeking Your Indulgence Say Till Six Month If It Was Hunky Dory What Is Going Wrong Now Have You Started Spending On Items Which You Were Not Supposed To Spend I Am Not Even Questioning That Do Spend It But Don't Put The Blame On Me Don't Put The Blame On The Center Because It Goes By The Rule Book It Has To Give It Will Give If The Expenditure Are Going Into Are Which Cannot Be Sustained By Your Budget I Am Not Answerable For That So Adir Ji I Am Sorry Till Six Month Ago Which Government Was There Is Not My Roll Now To Talk Hunky Dory It Was No It's Not Introspect Please You Saying That I Didn't Say That You Are Saying That Sir Therefore Therefore Adir Ji I Respect Him I Give Him Detailed Answer But If There Is An Insinuation That It's Because Me Holding Money Here I'm Sorry When The Finance Commission Comes Please Tell Your Needs Please Tell Your Requirements Please Tell Your Status And Let The Finance Commission Fix It It's A Constitutional Body Sir Okay Okay Finance Commission Is Now One Minute One Minute Oh Surely I Certainly Sit With The Karnataka Minister Deputy Chief Minister Honorable D.K. Shukmarji Came And Met Me He Told Me About The Difficult I've Heard Them I've Given Them The Matter Of Fact Answer It's It's Not As If I Don't Want To Meet State Authorities State Ministers I Can't Do As Long As The Finance Commission Doesn't Tell Me To Do Constitutionally Unless The Finance Commission Tells Me To Do Something I Cannot I Don't Have The Discretion Adir Ji Please Don't Imagine That I Have A Discretion To Play Around With Finance Commission Recommendations Please Talk To Finance Commission I Am Not Talking About Generosity Sir I Am Talking About Finance Commission Recommendation Which I Follow To The Last Word I Am Not Talking About Anybody Generosity So Let Us Please Talk On The Terms Finance Commission Gives Me Recommendation I Follow It Now Suddenly Adir Ji Says Meet Up The State I Met Up The State I Am Not Doing Anything Is The Next Next Relegation I Can't Do Anything Is My Answer No Why Don't You Meet Them I Met Them But You Are I I Have I Have The Reply The Reply Ministry Of Tribal Affair Has Not Received Proposal For Inclusion Of Specifically Gond Inclusion Of These Community In STA So I Am Giving The References The Government Of Karnataka Has Sent The Cabinet Approved Note To The Central Government On 25 12 1996 And 10 To 1997 With Regard To The District Of Bither Undivided Gulbarga For Considering The Tribes By The Name Kuruba Has Synonymous Of Gonda Shuttle Tribe For These Districts In This Regard The Ministry Of Tribal Affair Government Of India Wied Its Letter Dated 21 4 1997 Requested Government Of Karnataka Department Of Social Welfare To Send The Ethnographic Report On Gonda Kurba Of These Districts The Tribal Research Institute Of Government Of Karnataka Conducted An Ethnological Survey Study On Gonda Kurba And Submitted Its Report To Government Of Karnataka The Report Approved In The State Cabinet On 3 3 2014 And Recommended To The Central Government On 4 3 2012 For Consideration Again The Secretary Of Government Social Bengaluru Also Submitted TRI Communities Views On The Report Of The Ministry Of Tribal's Affair Government Of India On 5 9 2014 12 5 2017 18 5 2018 31 5 2020 For Further Necessary Action However ORGI Without Getting Into Merits Of The Ethnographic Report And Considering The Irrelevant Literature Has Rized Quarries With The Ministry Of Tribal Affairs Same Has Been Taken Up With Government Of Karnataka Government Of Karnataka Has Addressed All The Quarries And Recommended Again For Consideration ORGI Again Asked Additional Information From Ethnographic Graphers Comments Of ORGI And Justification Of Ethnographic Report To Include The Term Kurba Has Synonymous Gonda Shell Tribe In Bither Kalburi And Sir This Is Very Burning And Serious Issue Sir Decently Two Days Back We A Amare Gulbar Ke Constituency Me Jo Cycle Tire Chub Puncture Karata Us Ke Betty Merit Me A Car She Was Employed Unka Certified Ne Diya Gaya Sir Us Go Verification Ke Bula Gaya Or She Died He Died Of Fat Attack Day Today These Things Are Happening Sir I Sincerely Request Gonda Kurba Gonda And Kurba Are Same In Only Three Distri Kurga Bidhar And Yadgir Me Kurba Gonda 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 Kurba Dhan Gar Bhi Bola Jata Sir In K Sair Unko Uttar Diyaya Gaya Unhoh Ne Jog Pooch Ha Us Me Unhoh Nne Kaha K Gonda Kurba Gonda Kurba Se Samband Prasta Vah Nahin Prasta Kurba Se Samband Dith Hai Or Do Prasta Hai Us Me Ek Kurba Samudaye Ko Jis Ka Chhetra Vistar Karne Ke Samband Me Or Dous Ra Hai Que Kurba Ko Gond Ke Priyay Vachy Samband Sinonimus Word Ke Roop Me Samblid Karna Is Maamle Me Jho Patra Choir Hooye Hai Us Ke Baare Me Mani Sada Se Naye Khud Bata Ya Hai Kyo Kis Ke E K Modalities Hai E K Poore Kis Bhi Community Ko Un Maanak Ke Aadhaar Par Vibhin Ashtar Par Raja Sarkar Ke Report Ane Ke Baad Me Jhaach Ho Tee And Jis Ashtar Par Ais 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 Riport Diyah E Ais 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 और अभी ये कुछ अस्तरों पर विचाराधिन है, जिसकी सूचना अभी तक मंत्राले को नहीं मिला है, आगे जब मिलेगा तो उसका सूचना हम मानिय सदस्य को अवस्य उपलब्ध करा देगे। कबलगा, गंगा, कबलगा and its synonymous are recommended by the state government for Karnataka for inclusion in ST list of Karnataka. Currently it is in RGI for evaluation. Sir, currently some communities like Tokarekoli, Dhorkoli, Koya, Kolcha, Kolga, Rajkoya, Binkoya are included in ST list of Karnataka. But the remaining leftover from the Tokarekoli, Koya, Dhorkoli, that is Koli and Kabbalga are necessary to include in the list of ST. At the earliest, it is my once again sincere request. Minister should sympathetically consider and take decision early, sir. Thank you. Thank you. Karnataka के मामला में गंगामाथा का है, हनुमत्था का है, जैसे कूली का उन्होंने कहा, उसी तरीके से कंडुवणियान का है, मल्याली का है. कई ऐसे समुहों का है, जो विभिन अस्तरों पर विचाराधिन है, ये ऐसे मामले हैं, जिस मामले को जो प्रावधान है, उसके अनुसार देखे बिना नहीं किया जा सकता है. इसलिए इसकी अवचारिकता के जो मामदंध है, उसके बारे में लगातार चर्चा हुई है, और दो हजार में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, उसके अनुसार इसको देखना बहुत आवस्यक है. There are three communities in Goa, Relief, Gawla, and Kundi, which are included in Cedill Tri. There's a permanent request from government of Goa to include Dhingar community, which is much more backward than these three communities who are included in the list. So, please, I request the government and the minister to please consider this and include this Dhangar community in the scheduled tribe list. जिस राज्य से मैं आती हूँ महाराष्ट में, महाराथा, धंकर और लिंगयायत और मुस्लिम समाज का आरक्षण की आंदोलन सब जगे चल रहे हैं. और धंकर समाज का आरक्षण को प्रस्ताव महाराष्ट सरकार ने भेजा था. पिछली बार भी मंत्री जी ने उसके वारे में भी जवाब दिया था. और उनके पहले दूसरे जवाब में उन्होंने ऐसे कहा कि बहुत सारे प्रस्ताव आते हैं राज्य से, लेकिन उस पे कमिशन लगता है. तो कुछ टाइम बाउंड मैनर या कुछ जवाब हाँ या ना में मराथा, धंकर, लिंगयात और मुस्लिम समाज को मिलेगा हाँ या क्योंकि महाराष्ट्र सरकार कह रही है कि ये चारों देना चाहती है. तब वो दिल्ली कागज आये के नहीं और दिनिर्नाई कब होगा. थैंक यू सर्थ. अहां तक धंगर समाज के विशे में है, क्योंकि माने सदस्य को इस बात से बहुत अधीक है, वो स्वयम आउगत है, कि इन मामले में राज्य ने एक बार बहुत पहले प्रस्ताव भेजा था, उसके बाद प्रस्ताव वापस ले लिया. अब प्रस्ताव जब राज्य सरकार के पास है, तो केंद्र के पास भिशे भिचार के लिए कैसे हो सकता है, तो क्योंकि यह राज्यों के सूची बनते हैं और राज्य के अनुसंसा के आलोक में बाकी कारवाई प्रारंभूती है. श्री निश्यकान दुबे जी. बाद सभापती महदे, सभापती महदे 2014 में एक कमीटी बनी हिर्सिकेस पांडा कमीटी, और उसने सारे लोग जो आरजी आई, राजी सरकार, सेस्टी कमीशन, उन सवों के मेंबर उसके सदसे थे. और उसने एक रिकमेडेशन किया कि कईये कैसी जातियां हैं, जो की ट्राइबल थी, और किसी कारणबस, भूलबस जो है, वो छूट गे. उसमें से दो जाती हमारे यहाँ है, जारखंड में, खेताओडी और घटबाल, जब माननी मंत्री जी, बुख्य मंत्री थे, जारखंड के, उन्होंने खुद ही दो बार इस प्रपोजल को भेजा है. सहंयोग बढ़िया है कि हिर्षिकेस पांडा कमीटी की भी रिपोर्ट मोदी जी के प्रदार मंत्री बनने के बाद आई. ये खुद मंत्री हैं क्या वो दोनों जातियां जो किसी भूल बस शूट गई और हिर्शी का इस पांडा कमीटी की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि उसमें बिना किसी नियम कानून के उस कमीटी के आधार पर आप उसको स्टी का स्टेटस दे दीजे उसकी क्या इस्तिति है क्योंकि उसका जवाब यहीं आएगा कि राज्य सरकार ने जवाब नहीं दिया लेकिन पांडा कमीटी के आलोक में क्या उसको स्टी का स्टेटस हम दे सकते जैसे मैंने इसके पहले बताया कि जो राज्य सरकार के एंथ्रोपोलिजिकल रिपोर्ट के आधार पर आई गई रिपोर्ट पर जनजातिय मंत्राले बिभिन अस्तरों पर तो कि सबसे पहले आरजियाई आरजियाई के बाद नेशनल कमिशन फो सिडूल ट्राइब्स और उसके बाद कई मंत्रालेओं से विचार विमस करते हुए मंत्री परिशत में ले करके आती है यह एक विधी निर्धारित की गई है प्रावधान किया गया है अब पंडा कमिटी एक गठित हुई थी जिस पंडा कमिटी के माध्यम से यह बताया गया जिस तरीके से लोकूर कमिटी 1962 में बनी थी उसी तरीके से एक पंडा कमिटी बनी थी जिनोंने कुछ चीजों को सामने लेकर के आया था लेकिन जब इस पर विचार हुआ तो यह हुआ कि जो हमारी बीधी निर्धारित की गई है जो गाइडलाइन्स बनाई गए उस गाइडलाइन्स के आधहार पर ही अन्य था कई कमिटी इस तरह की बनेगी और उस कमिटी के माध्यम से सीडूलिंग का क्योंकि आर्टिकल 342 के जो कॉस्टिचूशनल प्रोविजन्स है उसके माबदंड को इस तरीके से नहीं कहा जा सकता है कि वो किसी कमिशन के माध्यम से आये रिपोर्ट के माध्यम से सीडूलिंग का कारे करें बलकि इसके जो बिभिन स्टेजेज है उसके आधार पर ही इसको लाना चाहिए तो उसको पूरा करने के लिए फिर राज्यों को भेजा गया जहांता घटवार और खेतोरी की बात है घटवार और खेतोरी का इसके पहले कई इसमारित किया गया है और लगातार पूछा गया है लेकिर राजे के तरफ से अभी तक इस मामले पर कोई उत्तर मंत्राले को प्राप्त नहीं है. Qution No. 24, Shri K. Subba Narend. No. 24, Mania Mantri Ji. Qution No. 24, Shri K. Subba Narend. Qution No. 24, Shri K. Subba Narend. Qution No. 24, Shri K. Subba Narend. जबाई बार्टर्वाइट धिफनर जबेटाबिकाता थर्माटरिब कला प्रटेफरान Susi, the Minister has given a detailed reply. ऩो भीटवीड बीटिटो अपरेट गड Stall próxim थे इपी पेपी लेटीटेट आज्emyपर leven करेट टीनिपनओें डिलिट ए थे जुट विट एक वेन अजिक जडेकर अज़ एक bottle nove Nee मिन्स्ट अब आफिजा के जा है पिर तेवादा यह बीजिजिग्टाट मैंने माड़ में किरे माड़ में डिजिए टाइप है May I ask from the honourable minister as to when in the government's estimate the investment rate will go up to 39 percent as it happened to 2011- 12. And what are the further steps being taken by the government in this regard? Investment rate is very low and all the government's tall talk has not resulted in investment going up. जहां तक निवेस का सवाल उसका विस्तार से उत्तर सदन के पटल पर रखा गया है. लेकिन अगर देखें जो हमने उत्तर में भी बताया है कि इधर जो भारा सरकार ने तमाम सुधार किये हैं. चाहिए अब इसी कोट का हम लोगों ने लाया चाहिए जी एस्टी को लेकर के आए और भारी मात्ता में जो हम लोग इंफास्ट्ट्चर पे खर्च कर रहे हैं. उसको अगर देखें तो लगातार निवेस में कोविट के बात में जो कोविट के समय जो घटोत्री हुई थी. आ कर दोर अब दोन पर दो के लिए एक लिए खर्च के लोगो इस लोग जो घो डिक लिलिए इस खर्चाहि फूडिया झालुड का लुड जोजा तो लाय जो डिए खर्च प्रसके ज Speak यो और स्टाफ भास हैं इसाजर आध डिवा डिवोडि ए दिवडों स्टाल इसकार इस्ट encrypted? आपको पार बात्रा यह जो को आपना दो जिस्टर ऑटिर कर पुन धियूतर टीक इसक अगोट बरुजान थे च्बिर श्वक्ति आप झामधी डेस्ट एपुनेश्टिर विच्ति अभ्डित ज्यवियू सब्सक्राइब चाहत कर देंग्डित कर देद्ध का प्यापक्स मानियद्दी जहां तक GST के संसोधन करने का सवाल है GST की अपनी एक समिधानिक विवस्ता काउंसिल है उसका निर्णे कहीं न कहीं GST काउंसिल ही लेती है जहां तक CAPEX से बढ़ाने का सवाल है और देखें कि भारा सरकार ने कोविट के समय भी जब हमारा सेस कलेक्ट नहीं हो पा रहा था टेक्स कलेक्ट नहीं हो पा रहा था उस समय भी भारत सरकार ने बैक टू बैक लोन लेकर सरकारों की बदद करने का कार्ट किया है और अगर आप देखें तो भारत सरकार की जितनी भी योजनाय चल नहीं है वो कहीना कहीं भारत सरकार का अपना कोई छेत नहीं है उन सारे वो जनाओं का लाब कहीना कहीं सभी देसों में अलग-अलग यो जनाओं के मादम से दिया जाता है क्यूशन नंबर 25 स्रीमति पूनम माजन पटल पर दिया गया है राम शिरो मनी वर्मा यहां सामान और उच्छा के विकास के लिए सरकार क्या कर रही है क्या सरकार ने देश के पिछडे और आकांची जिलो में उच्छा में सुधार और उसकी गुलवक्ता को सुनिश्चित करने की कोई योजना बनाई है अधरिणिय अध्रक्ष महदय, मारनिय शदश्य ने बहुत ही अच्छा प्रशन पूचा है हमारे सरकार रास्ट्र शिक्षा नीती 2020 के दुरान सारे देश में शभी स्थार के शिक्षा छेत्रों में भारा देने के कोशिश कर रहे है इसमें जब उच्छो शिक्षा खेत्रों के बात हम कहेंगे तो इसमें पिये मुशा पिये मुशा जो पहले हम रूशा नाम से चलते हैं रूशा वन रूशा टू अभी 2023 जून में पिये मुशा हमने लांच किया अर इसमें सभी राज्यो ने मुशा लेकिन पाँच राज्यो फाज्यो जो है ले विहार दिली औरिशा तामिल नारू and वेस्ट विंगाल यह पांच राज्यो इससे नहीं जूरा है उनको क्या मालूम नहीं चुक्षा के जरूरत हैं कहने तो इसमें जो फोकस है, फोकस है जो एनबी को दाड़ा और फोकस डिस्ट्रिक्ट भी आए, फोकस डिस्ट्रिक्ट वो हमारे जो स्टेट्स, वही चायन करते हैं, और इसके साथ-साथ जब सरे एक्सेस, एक्वीटी और जो इसको एक्सेलेंस उसको बारे में भी आगे, चले इसके बारे में चच्चा करके सब्सक्राइब के दाड़ा प्रोपोसर प्रेज दे आए और जैसे फ्लेक्सिबिलिटी पूरा स्टेट ही रहेगा राशनलाइस्ट स्टेट भी कर सकता है यूनिट अफ कोस्ट और इसके साथ-साथ कोई हाड कंपोनेंट सब्सक्राइब के बारे में अलग से कुछ नहीं किया हम साड़ी इसके लिए कर रहे हैं स्टी संजे सेट मैं आपके माध्यम से मानिय मंत्री से जानकारी चाहते हैं कि पीम रूसा इसकीम में हमारे राज जारखंड में उस कितने जिले सम्मिलित किया गया है और हमारे रांची में खिलारी में कोई सेंट्रल स्कूल खोलने की कोई विवस्ता है क्या और रांची जिले में कोई केंद्री विद्ध्याले और खोलने की जानकारी है क्या आज़ीडी अध्रिक्षब महधाई मानने शादश्य ने बहुत ही अच्छे प्रशन पूछे हैं तो हमारे जारखान में पीएम रूशा में भी जो अच्छे काम भी हुआ था उसमें 2018 में 27 प्रजेक्ट हुआ 27 उनिट्स और 2019-20 में 9 प्रजेक्ट हुआ यजिसके शाद शाद तो प्यम उशा नया चानी थूआं प्यम उशा 2500 जून में लंच हुआ इसमें भी झारखन में 12 दिस्टिक्ट बारः डिस्टिक्ट चानी थूआ ये 12 डिस्टिक्ट में हैं चात्रा, दूमका, गिरिडी, गोड़ा, गुमला, जामतरा, खुन्ती, लातेहार, पालामोव, शाहवगाज, जिम्देगा और वेस्ट सिंग्भूम. ये सारे जगा में हमारे जितने सारे ब्रहुस्था है, जो मुटिस्पिलरी एड्योकेशन अंरिसर्च, और इूणिवर्सिटिस, गैंस्टूस्तू सिंग्देन उनिवर्सिटिस, ग्रैंस्तू स्थेंग्देन कोलेजेस, नीयो मौडल कोलेजेस, और जेंडर इंक्रूशन। और इसके साथ-साथ जो गिरिडी में जो हुआ इसमें गॉर्बर्मेंट एड़ेट जो स्कूल इसमें जहर नबदाई विद्धालाई एक भी हुआ, केंद्रियो विद्धालाई भी एक है और मदरा साथ रिकोगनाईज मदरा सान रिकोगनाईज भी है तेरा और इसके साथ-साथ जो 95 प्राइबेट आनेड़ेट स्कूल उभी हुआ. प्रश्निकाल समात. झाल प्रश्निकाल समात.